स्वागत है आपका हमारी चैनल One Minute Learning में। देखते हैं आज की खास खबरों से एग्जाम्स के लिए तैयार किए गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स। लेकिन उनसे पहले यदि आप चैनल में नए हैं तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से तैयार किए गए Current Affairs के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Let's get start. PM Modi ने गुजरात के कौन से शहर में vibrant Gujarat global trade show का उद्घाटन किया? सही जवाब है गांधीनगर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 10वें वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन की पूर्व संध्या पर वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक व्यापार प्रदर्शनी 2024 का उद्घाटन किया। यह वैश्विक प्रदर्शनी गुजरात की राजधानी गांधीनगर में हेलीपैड ग्राउंड प्रदर्शनी केंद्र में लगाई गई है। भारत की पहली स्वच्छ खाद्य स्ट्रीट प्रसादम का अनावरण कौन से शहर में हुआ? सही जवाब है उज्जैन, विकल्प सी। भारत की पहली स्वच्छ खाद्य स्ट्रीट प्रसादम का अनावरण मध्य प्रदेश की धार्मिक नगरी उज्जैन में हुआ। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और केंद्रीय मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने इसका लोकार्पण किया। ई गवर्नेंस पर दो दिवसीय क्षेत्रीय सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? सही जवाब है ऑप्शन डी गुवाहाटी। असम के राज्यपाल गुलाब चंद कटारिया और केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने गुवाहाटी में ई गवर्नेंस पर क्षेत्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया। असम सरकार के सहयोग से प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग द्वारा आयोजित ई गवर्नेंस विषय पर दो दिवसीय क्षेत्रीय सम्मेलन का प्रारंभ हुआ। इस वर्ष जुलाई में यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? जवाब है विकल्प डी भारत। इस वर्ष जुलाई में पहली बार यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की अध्यक्षता और मेजबानी करेगा। यह सत्र 21 से 31 जुलाई 2024 तक नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। हाल ही में बंगाल की खाड़ी में Krishna Godavari basin deep sea project किसके द्वारा संचालित किया जा रहा है? Answer is option C ONGC. ONGC ने बंगाल की खाड़ी में कृष्णा गोदावरी बेसिन में अपनी प्रमुख गहरे समुद्र परियोजना से तेल उत्पादन शुरू कर दिया है। पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने कहा कि प्रतिदिन पैंतालीस हजार बैरल ऑयल और प्रतिदिन 10 मिलियन मानक घन मीटर से अधिक गैस का उत्पादन होने की उम्मीद है। कौन सा देश दुनिया का पहला प्राइवेट मून मिशन के तहत लैंडर वन का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण करने वाला देश बना? Answer is option B America. दुनिया के पहले प्राइवेट मून मिशन के तहत पेरेग्रीन लैंडर वन का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण करने वाला देश बना। एस्ट्रोबोटिक नामक कंपनी ने इस मिशन को विकसित किया है।
बताया जा रहा है कि 23 फरवरी को दुनिया का पहला कमर्शियल लैंडर चांद के दक्षिण ध्रुव पर उतर सकता है। हाल ही में कौन से भारतीय क्रिकेटर को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? उत्तर है विकल्प ए। भारतीय क्रिकेटर मोहम्मद शमी को भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इस बार यह अवार्ड विभिन्न खेलों के 26 खिलाड़ियों को प्रदान किया गया है। इस पुरस्कार का प्रारंभ 1961 में हुआ था। पुरस्कार स्वरूप 15 लाख रुपए की राशि, अर्जुन की कांस्य प्रतिमा और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। चंदुबी महोत्सव कौन से राज्य में मनाया गया? सही उत्तर है असम। हाल ही में असम राज्य में चंदुबी झील के किनारे चंदुबी महोत्सव का आयोजन किया गया। यह महोत्सव प्रतिवर्ष नए साल के पहले दिन से चंदुबी झील के किनारे पाँच दिनों के लिए आयोजित किया जाता है। चंदुबी महोत्सव का मुख्य उद्देश्य असम के इस जैव विविधता हॉटस्पॉट में इको टूरिज्म को बढ़ावा देना है। प्रवासी भारतीय दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? उत्तर है विकल्प सी। हर साल 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। प्रवासी भारतीय दिवस या एनआरआई दिवस राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के भारत वापसी की याद में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। 9 जनवरी 1915 को गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? सही जवाब है विकल्प डी। 10 जनवरी को भारत समेत दुनिया भर में विश्व हिंदी दिवस मनाया जा रहा है। इसके मनाने का उद्देश्य हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए जागरूकता पैदा करना और वैश्विक स्तर पर इसे एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में पेश करना है। इस अवसर पर दुनिया भर के भारत दूतावासों में विशेष कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। आज के Current Affairs के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स हमने कंप्लीट किए, तो वीडियो को लाइक करें और daily current affairs के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।